नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे delhi vs rajasthan 2022 आईपीएल का जो थर्टी फोर्थ नंबर मैच खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों देखिए, दोनों ही टीमों का जो बैटिंग डिपार्टमेंट देखो तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे आपको प्लेयर्स का क्वालिटी कंपैरिजन करके प्लेयर्स पिक करने पड़ेंगे। तो संपूर्ण एनालिसिस इस वीडियो में मिलेगा, कौन सा प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग में एक बढ़िया पिक बनेगी, जबकि किस प्लेयर को आपको जीएल के रोटेशन में ट्राई करके चलना है। लेकिन उससे पहले दोस्तों दोस्तों आपको बता देता हूँ कि आपको फाइनल टीम है वो मिलेगा टेलीग्राम चैनल में। तो ये बना टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। लिंक जो है टेलीग्राम चैनल का नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल के रखा है, वहां से जाके आप ज्वाइन कर लीजिएगा। एनालिसिस सेक्शन में आते हैं तो देखिए मुकाबला जो है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा। तो यहाँ का जो विकेट है दोस्तों, इसका हिस्टोरिकल डाटा देखो तो यहाँ पे बैटिंग फ्रेंडली विकेट माना जाता है, लेकिन इस वाले सीजन में यहाँ पे ज़्यादा बड़ा टोटल बना नहीं है। लेकिन लास्ट के तीन मैचेस देखो तो 169 है, 165 है और 189 का स्कोर बना है। और most of the time second inning में जो टीम बैटिंग करती है उसके जीतने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे ड्यू फैक्टर आता है सेकंड इनिंग में, वहाँ पे रन स्कोरिंग है वो चेज करना ईजी हो जाता है। तो आप इस वाले मैच में भी 170 के लगभग का स्कोर आप एक्सेप्ट कर सकते हो। हो सकता है कि 180 का स्कोर भी यहाँ पे बनता हुआ दिख सकता है, क्योंकि दोनों टीमों के पास जो बैटिंग डेप्थ है वो अच्छा खासा है। लेकिन दोस्तों देखिए, दोनों टीमों में कंपेरिजन करके देखो तो थोड़ा सा ज़्यादा जो बैटिंग है उसमें डेप्थ आपको राजस्थान का ज़्यादा नजर आएगा। स्पिन और पेसर गेंदबाज का कंपैरिजन करोगे तो 20 विकेट अभी तक स्पिनर्स ने, जबकि 43 विकेट है वो यहाँ पे पेसर बॉलर निकाल के गए। पेसर बॉलर यहाँ पे डोमिनेट करते हैं, स्पिनर्स के लिए ज़्यादा टर्न अवेलेबल नहीं है, लेकिन कभी कभार रन प्रेशर में आके जो बैट्समैन है स्पिनर्स को अपना विकेट फेंक के चले जाते हैं। और इसके अलावा जो फाइनल पिच रिपोर्ट रहेगा, मान लीजिए कि हो सकता है कि अगर न्यू फ्रेश पिच अगर यूज किया जाता है तो उसका आपको फाइनल अपडेट है, जो ऑफिशियल पिच रिपोर्ट रहेगी वो आपको टेलीग्राम चैनल में दे दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ज्वाइन कर लीजिएगा। दिल्ली की तरफ से बात करते हैं तो 6 में से 3 वोन 3 लॉस किए हैं। पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर ओपन करने आ रहे हैं, दोनों का फॉर्म जो वो बेहतर चल रहा है। दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन की भी बढ़िया पिक करेंगे, लेकिन पृथ्वी शॉ है वानखेड़े के स्टेडियम पे हमेशा अच्छा स्कोर करवा के देते हैं। लेकिन पिछला मैच इनका वानखेड़े के ग्राउंड पे हुआ था जो आरसीबी के अगेंस्ट में था, वहां पर केवल 16 ही रन कर पाए थे। लेकिन ओवरऑल देखो तो फॉर्म अच्छा चल रहा है, 2 हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं और 2 यहाँ पे फोर्टीज में स्कोर भी करके गए। हेड टू हेड 7 मैच में 19 के एवरेज से इन्होंने रन करवा के दिए हैं। डेविड वार्नर लास्ट के तीनों मैच में सिक्सटीज में रन करवा चुके हैं, बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज, consistent performer, captain vice captain की एक बढ़िया पिक और हमेशा से आईपीएल में इनका परफॉर्मेंस लाजवाब रहता है और हेड टू हेड में 32 का बैटिंग एवरेज है, सीवीसी ट्राई कर सकते हो। सरफराज खान बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहता है, कभी कभार नीचे भी इनको भेज दिया जाता है और ऋषभ पंत है, रोमन पॉवेल है, ये ऊपर बैटिंग करने आ जाते हैं। लेकिन देखिए रोमन पॉवेल का जिस तरह से बैटिंग परफॉर्मेंस चल रहा है, इनका फॉर्म चल रहा है, मेरे ख्याल से सरफराज रोमन पॉवेल है वो नीचे बैटिंग करने हैं, सरफराज खान है वो थोड़ा सा टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आ जाएंगे।
ऋषभ पंत इंपॉर्टेंट रहेंगे, विक्की से भी कुछ आपको पॉइंट देंगे। रोवमैन पॉवेल को जीएल में ट्राई कीजिएगा। ललित यादव आपके लिए इस वाले मैच में ट्रंप कार्ड पिक बन सकता है, क्योंकि जनता इसको इग्नोर करके चल रहा है कंटिन्यू। लेकिन यहाँ पे देखिए एक विकेट है, फिर एक और यहाँ पर दो विकेट भी निकाल के दिए। जब मौका मिलता है तो बैटिंग में परफॉर्मेंस रहता है। ट्वेंटी फाइव और फोर्टी एट not out की इनिंग खेल चुके हैं। हेड टू हेड में देखिए सत्रह का बैटिंग एवरेज है। तो ये प्लेयर्स आपके लिए इस वाले मैच में ट्रंप कार्ड रहेगा। शार्दुल ठाकुर बैटिंग बैकअप भी देंगे। राजस्थान का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है तो यहाँ पे विकेट तो कन्फर्म से गिरने वाले हैं। तो शार्दुल बैटिंग से बैक बैटिंग बैकअप और चार ओवर आपको कंप्लीट डालते हुए मिलेंगे। पहला जो ये वाला मैच था थोड़ा सा यहाँ पे इनको कम मौका मिल, मिला था, इनसे ज़्यादा बॉलिंग नहीं करवाया गया, लेकिन इस वाले मैच में ठीक ठाक बॉलिंग डालते हुए मिल जाएंगे। हेड टू हेड सात मैचेज में छब्बीस ओवर की बॉलिंग में दस विकेट निकाल चुके हैं। तो इस वाले मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक। अक्षर पटेल लास्ट वाले मैच में दो विकेट निकाल के दिए, लेकिन उससे पहले का परफॉर्म इनका देखो तो चार मैचेस में केवल एक, पांच मैचेस में केवल एक ही विकेट निकाल पाए थे। तो शायद मैं अपनी टीम में ना कवर करके चलूँ। हेड टू हेड देखोगे आठ मैचेस में बारह विकेट निकाल चुके, इंप्रेस किया है वहाँ पे तो। तो सेकंड इनिंग में बॉलिंग डालेगा तो इंपॉर्टेंट हो सकता है। Kuldeep Yadav leading wicket taker में से एक है इस वाले सीजन में, इंपॉर्टेंट रहेंगे, लगातार कंटिन्यू विकेट निकाल के दे रहे हैं। और इवन ये ना अट्ठारह से बीस ओवर के बीच में एक ओवर अपना कंप्लीट डाल रहे हैं, कंप्लीट करवा के दे रहे हैं, तो वहाँ से विकेट मिलने के इनके ज़्यादा चांसेज हो जाते हैं। ओवरऑल देखिए हेड टू हेड में सात विकेट निकाले हुए पांच मैचेस में। मुस्तफिजुर रहमान बॉलिंग अच्छा डालते हैं, स्लोअर वन का अच्छा खासा इस्तेमाल करते हैं, डेथ स्पेशलिस्ट हैं, बट विकेट इतने ज़्यादा इस वाले सीजन में नहीं मिले। केवल फर्स्ट मैच में, फर्स्ट मैच को हम इग्नोर करें जहां पे इन्होंने तीन विकेट निकाले थे, उसके बाद से चार मैचेस में केवल एक विकेट मिला है। हेड टू हेड में एक मैच में चार ओवर की गेंदबाजी इन्होंने की थी, वहां पे केवल एक विकेट इन्होंने इनको मिला। खलील अहमद फॉर्म लाजवाब चल रहा है, कंटिन्यू विकेट निकाल के दे रहे हैं और अब तक चार मैचेस में आठ विकेट नहीं, सॉरी चार मैचेस में ये सॉरी पांच मैचेस में ये दस विकेट निकाल चुके हैं। हेड टू हेड में तीन मैच में तीन विकेट है, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, खास करके फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग डालता है तो डेफिनेटली ट्राई करके चलिएगा, डेथ में बॉलिंग डालने आ रहे हैं। बेंचेज में और कुछ प्लेयर्स हैं जैसे मिचेल मार्श दोस्तों कोविड पॉजिटिव की वजह से शायद नहीं खेलेंगे, अदरवाइज क्वारंटाइन ठीक हो जाते हैं, नेगेटिव आ जाता है तो आपको खेलते हुए मिले तो मिचेल मार्श को जरूर से अपनी टीम में ट्राई कर लीजिएगा। एनरिच नॉर्किया मेरे ख्याल से मुस्तफिजुर रहमान की जगह पर अगर आपको खेलते हुए मिले तो डेफिनेटली कवर करने की कोशिश कीजिएगा। हेड टू हेड में तीन मैच में बारह ओवर की बॉलिंग में पाँच विकेट निकाले, विकेट टेकिंग बॉलर, और ये डेथ में बॉलिंग भी डालते हैं भाई। और नीचे चल के राजस्थान की बात करेंगे, उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया ना तो लाइक कर दीजिएगा, मोटिवेशन के लिए ज़रूर से एक लाइक आपको करना है दोस्तों, मेरा मोटिवेशन बना रहता है। और वीडियो देखने के बाद Telegram channel भी ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। राजस्थान छः में से चार मैचेस वोन किए, बड़ा ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। जोस बटलर दो सेंचुरीज लगा चुके हैं, एक सेवेंटी रन और एक फिफ्टी फोर, मतलब दो सेंचुरीज दो हाफ सेंचुरीज, बड़ी ही ज़बरदस्त फॉर्म है। लेकिन हेड टू हेड में केवल ट्वेंटी टू का बैटिंग एवरेज है, लेकिन ये पीछे के रिकॉर्ड्स पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, इनका हालिया फॉर्म अच्छा चल रहा है तो एक सीवीसी की बढ़िया choice. Devdutt Padikkal average perform करवा के जरूर दे रहे हैं, कोई बड़ा इंपैक्ट वाला इनिंग इनके बल्ले से नहीं देखने को मिला, लेकिन twenty four, twenty nine, thirty seven, 41 एक बढ़िया चॉइस आपकी टीम में रहेंगे। इसके बाद संजू सैमसन है, विक्की से भी कुछ पॉइंट और फॉर्म इनका भी ठीक ठाक चल रहा है, दो थर्टीज में और एक हाफ सेंचुरीज लगा चुके हैं। हेड टू हेड में भी 23 का बैटिंग एवरेज। सिमरन हेटमेयर लास्ट में आके हार्ड हिटिंग से 25-30 रन की इनिंग खेल के चले जाते हैं, तो एक्स्ट्रा पॉइंट ये बाउंड्रीज वाले भी देते हैं, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट ये अपने इकोनॉमिक इकोनॉमिक नहीं स्ट्राइक रेट से भी देते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। और हेड टू हेड में भी 35 का बैटिंग एवरेज है इनका। रियान पराग जीएल में रखिएगा, करुण नायर इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। रविचंद्रन अश्विन एक विकेट निकाल के दिया पिछले मैच में, लेकिन ज़्यादा इतने विकेट टेकिंग बॉलर नहीं रहे हैं इस अभी के लिए, लेकिन हेड टू हेड 18 मैच में 20 विकेट इनके नाम है। प्रसिद्ध कृष्णा हालिया फॉर्म इनका गड़बड़ चल रहा है, शुरुआत में दो मैचेस में ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा था, लेकिन अब इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहे हैं। चार मैचेस में हेड टू हेड में 12 ओवर की बॉलिंग में केवल एक विकेट इनके नाम है, तो इनका हेड टू हेड भी इतना अच्छा नहीं है, हालिया फॉर्म ठीक ठाक नहीं दिखाई दे रहा है, तो जीएल में आपके लिए बढ़िया पिक। और अगर आपको कवर करना है तो राजस्थान अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग डाले तब आप अपनी स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। युजवेंद्र चहल एक बढ़िया choice captain vice captain GL और स्मॉल लीग में आपके लिए रहेगी। Leading wicket taker purple cap इन्हीं के पास है, तीन चार पाँच लगातार कंटिन्यू विकेट निकाल के आ रहे हैं। लास्ट मैच में इन्होंने दो बार हैट्रिक पर भी आए थे, जबरदस्त बॉलिंग किया हुआ है। हेड टू हेड में पंद्रह मैच में पंद्रह विकेट निकाल चुके हैं। कवर करके चलना पड़ेगा सीधा सीधा। ट्रेंट बोल्ट फॉर्म अच्छा नहीं है, लेकिन ऐसे बॉलर्स जो कभी भी आपको तीन चार विकेट निकालते हुए नजर आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। हेड टू हेड जबरदस्त है, छह मैच में दस विकेट ये निकाल चुके हैं। मेरी टीम का ट्रंप कार्ड पिक रहेगा, मैं डेफिनेटली इस प्लेयर को अपनी टीम में कवर करने वाला हूँ। इसके बाद देखिए ओबेड मकोई, पिछले मैच में हमने कवर किया था, फॉर्म जबरदस्त रहता है इनका हमेशा से, बैक बैक एंड डिलीवरी का अच्छा खासा इस्तेमाल करते हैं, स्लोअर वन भी डालते हैं, तो इस टाइप के जो बॉलर्स हैं हमेशा विकेट टेकिंग रहते हैं। आप अपनी टीम में जरूर से कवर कर लीजिएगा। तीन सॉरी तीन पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी में पिटाई अच्छी खासी हुई थी, लेकिन दो विकेट निकाल के दिए और इनकी बॉल पे एक इजी कैच संजू सैमसन ने ड्रॉप भी किया था, अदरवाइज तीन विकेट निकाल के चले जाते। तो ट्रंप कार्ड एक और आपकी टीम में ओबेड मकोय रहने वाले हैं। बेंचेज में कुछ प्लेयर्स को खेलेगा, इन्फॉर्मेशन मिलेगा टेलीग्राम चैनल में। अब अपना जो स्मॉल लीग का टीम और कुछ प्लेयर्स का जो रोटेशन और कैप्टन वाइस कैप्टन क्या कुछ ट्राई कर सकते हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में देखिए दोस्तों तीन प्लेयर्स मिलेंगे, जोस बटलर, संजू सैमसन, ऋषभ पंत और हालिया फॉर्म तीनों का जबरदस्त चल रहा है। तीनों को आपको अपनी टीम में कवर करके चलना पड़ेगा और तीनों कैप्टन वाइस कैप्टन की भी बढ़िया पिक इस वाले मैच में रहेंगे। बैटिंग सेक्शन में डेविड वार्नर, सिमरन हेटमेयर, पृथ्वी शॉ, इन तीनों का फॉर्म भी लाजवाब चल रहा है। अभी देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे देवदत्त पेडिकल को अपनी टीम में नहीं कवर कर पाया हूँ। अगर आपको कवर करना है और जो फाइनल पिच रिपोर्ट रहेगा, अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच रहा ऑफिशियल पिच रिपोर्ट में, तो फिर मैं देवदत्त पेडिकल को अपनी टीम में ट्राई करूँ और यहाँ पे किसी भी बॉलर्स को कम करके। अभी के लिए ऑलराउंड सेक्शन में मैंने ललित यादव को रखा हुआ है, क्योंकि दोस्तों देखिए जनता इग्नोर कर रहा है, केवल 42% का सिलेक्शन है।
लेकिन ये ऐसे प्लेयर जो दो से तीन ओवर की बॉलिंग भी कभी भी डाल के देंगे और साथ में बैटिंग बैकअप भी इनका रहता है। आप चाहो तो अक्षर पटेल को अगर आपके पास क्रेडिट है तो आप अक्षर पटेल के साथ जा सकते हैं, जिनके चार ओवर कन्फर्म रहते ही रहते हैं। मिचेल मार्श अभी के लिए खेलना कन्फर्म नहीं है दोस्तों, अगर खेल जाते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैं सोच रहा हूँ कि ये नहीं खेल नहीं खेलने वाले हैं और रविचंद्रन अश्विन इतने ज़्यादा विकेट टेकिंग बॉलर नहीं रहे हैं, तो जीएल में ट्राई कीजिएगा, कभी कभार बैटिंग से परफॉर्मेंस भी देखने को मिलता है इनके बल्ले से। बॉलिंग सेक्शन में यूजी चहल हैं, कुलदीप यादव, नीचे शार्दुल ठाकुर और अभी के लिए मैंने ट्रेंट बोल्ट मेरी टीम में रखा हुआ है as a trump card pick. अगर आपको लगता है कि ट्रेंट बोल्ट फिर से यहाँ पे फ्लॉप हो सकते हैं तो आप देवदत्त पडिक्कल के साथ ज़रूर चले जाइएगा, क्योंकि ये तीस पैंतीस रन आपको बना के देंगे, जो कि आपको लगभग दो विकेट के बराबर का काम करवा के दे देंगे। तो आप ट्रेंट बोल्ट की जगह पे ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने अभी के लिए बोल्ट अपनी टीम में रखा है। शार्दुल ठाकुर का शार्दुल ठाकुर को जनता अभी के लिए ट्राई नहीं कर रहा है, लेकिन राजस्थान का जो बॉलिंग लाइनअप है वो अच्छा है, तो इनके बैटिंग आने के चांसेस भी रहेंगे, क्योंकि दिल्ली इस वाले मैच में मेरे ख्याल से विकेट लूज करने वाला है। तो मैंने अपनी टीम में कवर कर लिया। पिछले मैच में केवल दो ही ओवर का बॉलिंग डाल के दिया था, लेकिन इस वाले मैच में आपको लगभग लगभग चार ओवर कंप्लीट डालते हुए नजर आ जाएंगे। अगर आपको थोड़ा सा डाउट है तो आप शार्दुल ठाकुर की जगह पे खलील अहमद अपनी टीम में रख सकते हो। मैंने अभी तक खलील अहमद को हर मैच में ट्राई किया और उन्होंने दो से तीन विकेटें हर मैच में निकाल के दिए, तो आप यहाँ पे खलील अहमद के साथ भी जा सकते हैं। अभी के लिए जो टीम है ये है, जिसमें मैंने कैप्टन बटलर, वाइस कैप्टन मैंने डेविड वार्नर, यहाँ पे देखिए ऋषभ पंत हैं, संजू सैमसन है, पृथ्वी शॉ हैं, ये कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया पिक रहेगी। जीएल में यूजी चहल, ट्रेंट बोल्ट और इसके साथ साथ दोस्तों देखिए कुलदीप यादव, ये जीएल में आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया पिक। और यहाँ पे आप शार्दुल ठाकुर को भी अपनी टीम में रख सकते हो, जो इस वाले मैच में आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक बन सकता है। आप यहाँ पे किसी भी बैट्स या तो विकेट कीपर को ड्रॉप कीजिए या फिर ये जो तीन बॉलर्स हैं इनमें से किसी को ड्रॉप करके आप शार्दुल को अपनी टीम में रख सकते हो। तो अभी के लिए टीम ये है। फाइनल टीम मिलेगा दोस्तों टेलीग्राम में। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट जरूर से करके जाइएगा। Thank you guys.